हे फ्रेंड्स, वेलकम। कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं आपके पार्टनर्स के मन का सारा हाल। ये रीडिंग है फ्रेंड्स नो कांटेक्ट जोन पर। अगर आप लोग नो कांटेक्ट में हैं, सेपरेटेड हैं या बहुत ही लेस कांटेक्ट में हैं, ना के बराबर कांटेक्ट है, तो ये रीडिंग आप देख सकते हैं। इसमें हम चेक करेंगे कि आपके पर्सन किस हाल में हैं, आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, उनका क्या मन कर रहा है, नेक्स्ट एक्शन उनका क्या होगा, कब तक होगा, एंड मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। रीडिंग फ्रेंड्स टाइमलेस है, टाइम की कोई लिमिट नहीं है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। जनरल है, कलेक्टिव है, सभी लोग इस रीडिंग को ओपनली ओपन माइंड के साथ चेक कर सकते हैं। हो सकता है ये रीडिंग किसी से पूरी रेजोनेट कर जाए, किसी से कुछ पार्ट रेजोनेट करे, कुछ ना करे, एंड किसी से बिल्कुल भी ना करे, राइट? ये आप लोगों की personal reading नहीं है, प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान रखकर इस रीडिंग को आप देखा करें। Without much further ado friends, let's get started. Positive energies को एक्सचेंज करना, जब मैं कार्ड्स को शफल करूंगी, वीडियो को प्यारे प्यारे से लाइक देना और कमेंट बॉक्स में प्यारे प्यारे से हार्ट सेंड करना। ओम नमः शिवाय। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट energies क्या हैं। ओम साई राम। उनकी करंट energies क्या हैं, मीन्स वो किस हाल में हैं, ठीक है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स किस हाल में हैं। आपसे अलग तो हैं, बट उनकी दशा क्या चल रही है, वो किस सिचुएशन में है। फर्स्ट कार्ड है कम्युनिटी। ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स कि वो अपनी कम्युनिटी में काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं, फेस्टिवल्स को एंजॉय कर रहे हैं, फ्रेंड्स के साथ मिल रहे हैं, हैप्पी हैं, बाहर डिनर कर रहे हैं या कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हैं, वैसी वाइब्रेशंस आ रही हैं। बॉटम में है हमारा गॉडेस ऑफ द मून। ऐसा लग रहा है कि वो इमोशनल तो होते हैं, इमोशनल तो होते हैं आपको लेकर, आप दोनों के रिश्ते को लेकर, लेकिन उसकी वजह से उन्होंने एटलीस्ट जीना नहीं छोड़ा है। वो काफ़ी खुलकर और जिंदा दिल होकर जी रहे हैं एंड अपने सैड इमोशंस किसी को भी नहीं दिखा रहे हैं। वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं।
नेक्स्ट है हमारा जर्नी का कार्ड। ऐसा लग रहा है कि मूव ऑन करने की ये पर्सन पूरी कोशिश कर रहे हैं। अब आप में से कई लोगों का हार्ट ना मतलब पेन में आ जाएगा कि यार वो मूव ऑन क्यों कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैं स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ वो ये है कि आप लोग नो कांटेक्ट में हैं और काफ़ी टाइम से नो कांटेक्ट में हैं। ठीक है, कुछ लोग हो सकता है कम टाइम से हों, लेकिन मैक्सिमम लोग ना काफ़ी टाइम से नो कांटेक्ट में हैं। और मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि अगर आप लोग ऐसी energies में हैं कि उनके लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं, तो एटलीस्ट ये पर्सन ऐसा बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। और मेरे अकॉर्डिंग भी किसी भी कनेक्शन में आप उन्हें चाहे कितना भी प्यार करते हो, अपने आप को बर्बाद नहीं करना चाहिए। प्यार की जो वाइब्रेशंस होती है, प्यार की जो फीलिंग्स होती है, वो चाहे साथ रहो चाहे दूर रहो, एक दूसरे को ग्रो करने के लिए होती है। अगर प्यार आपको बर्बाद कर रहा है तो वो प्यार प्यार नहीं है, ठीक है। तो अगर आप में से कुछ लोग ऐसी सिचुएशन में हैं जहां आप पूरा दिन रोते रहते हैं, बेचैन हैं, परेशान हैं, आपने जीना ही छोड़ दिया है, तो प्लीज़ हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, उस सिचुएशन से बाहर निकलिए, ठीक है। अपने प्यार को टॉक्सिक मत बनाइए, अपने प्यार को अपनी पावर बनाइए। बॉटम में देखिए अटैचमेंट, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बोला, आपके पर्सन आपको प्यार करते हैं, वो आपको लेकर इमोशनल हैं, वो आपको मिस भी करते हैं और आज भी जितना मर्जी आगे बढ़ने की कोशिश करें, खुलकर जिएं या फिर जिंदा दिल होकर जिएं, आज भी उनके मन में आपके लिए बहुत गहरा अटैचमेंट है। जब वो खुद को मिरर में देखते हैं तो उन्हें लगता है कि आपसे ज़्यादा उन्हें कोई नहीं समझ सकता या कोई नहीं समझ सकती। जब वो खुद को देखते हैं तो उन्हें लगता है कि आप ही की दुआओं का नतीजा है जो इतनी ग्रोथ वो कर पा रहे हैं। जब वो लाइफ में आगे बढ़ते हैं, इंजॉय करते हैं, तो वहाँ पर भी उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं आप उनके साथ हो, जो विजिबल नहीं हो लेकिन बाय हार्ट उनके साथ हो। तो ये पर्सन बाहर से मूव ऑन होने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, जिंदा दिल होकर जी भी रहे हैं, लेकिन अंदर से इनका भी हार्ट एकदम वैसा ही है, फीलिंग्स इनकी एकदम आप ही के जैसी है, आपको मिस कर रहे हैं, आपसे काफ़ी ज़्यादा अटैच हैं।
इस पर्सन के फ्रेंड्स दो चेहरे हैं कि ये लो, अब तो सरेआम आ गया अटैचमेंट। ऐसा लग रहा है कि इनके बहुत करीबी लोगों को पता भी होगा कि ये आपको बहुत मिस करते हैं, राइट? एंड बॉटम में है एंजल ऑफ बैलेंस, लेकिन ये अपने आप को टूटने नहीं दे रहे, ये खुद को बैलेंस करने का हर मुमकिन प्रयास कर रहे हैं जो ये कर सकते हैं। पेशेंस, कुछ चीज़ों को लेकर आपके पर्सन ने ना पेशेंस भी रखे हुए हैं। कुछ चीज़ें जो उनके अकॉर्डिंग नहीं हो रही हैं, आपके पर्सन एकदम बेचैन नहीं हो रहे कि मेरे अकॉर्डिंग ये चीज़ें नहीं हो रही हैं तो जैसे लाइफ ही ओवर हो गई है, नॉट लाइक दैट. आपके पर्सन को लग रहा है कि मुझे धैर्य रखना चाहिए, ट्रस्ट रखना चाहिए, वन डे ये चीज़ें डेफिनेटली मेरी लाइफ में होंगी। बॉटम की energies हैं वुमन होल्डिंग अ कॉइन। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन अपने करियर पर भी काफ़ी फोकस्ड हैं अपनी पर्सनल लाइफ में। तो काफ़ी अच्छी energies हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशंस हैं उनकी आपके लिए भी और ख़ुद की लाइफ को जीने के लिए भी। अब हम Tarot डेक से चेक करते हैं कि आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है आप लोगों को लेकर। फ्रेंड्स, यहाँ पे Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Pisces, Scorpio, Gemini, Leo, Aries की energies काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। कुछ लोगों के लिए सैजिटेरियस की एनर्जी भी स्ट्रॉन्ग आ रही है। 42 number, 7 2 5 16 25 number, ये नंबर्स आपके लिए, आपके पर्सन के लिए या फिर आप दोनों के कनेक्शन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की, मेरे व्यूअर्स के लिए क्या फीलिंग्स हैं। ओम नमः शिवाय। पेज ऑफ वैंड्स, ऐसा लग रहा है वो जल्दी से जल्दी आपको कम्युनिकेट करना चाहते हैं। नो कॉन्टैक्ट जोन से निकलकर कॉन्टैक्ट जोन में आना चाहते हैं। बॉटम में energies हैं लवर्स। एंड आप में से अगर बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये है कि मैम वो कम्युनिकेट करके बात क्या करेंगे, तो वो यही बात करेंगे कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं एंड अपनी लाइफ के बारे में अगर आपको कुछ क्लैरिटी नहीं है तो वो क्लैरिटी दे सकते हैं, आपसे बहुत ही प्यार भरी इमोशनल बातें कर सकते हैं। एंड जो चीज़ें अभी तक उन्होंने खुल के एक्सप्रेस नहीं की, हो सकता है उन थिंग्स को खुल के एक्सप्रेस करें।
Judgement and page of pentacles. ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन ना आपको बताएंगे कि उनकी लाइफ तो काफ़ी सेट है, पहले से इम्प्रूव भी हो रही है, लेकिन उनका मन आपके बिना नहीं लगता है। हर अपने अच्छे और बुरे पल में ये पर्सन आपको बहुत बहुत मिस करते हैं। बाय हार्ट इन्हें लगता है कि आपको इनके साथ होना चाहिए, आपको इनके पास होना चाहिए, आपको इनके करीब होना चाहिए। कई बार इनका मन आपके लिए तड़पता भी है एंड ये आपके प्रोफाइल्स देखते हैं, आपके साथ बिताए गए पास्ट मोमेंट्स को याद करते हैं, आपके स्टेटस चेक करते हैं, आपकी पुरानी चैट को रीड करते हैं। वैसी वाइब्रेशंस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रही हैं। आपके पर्सन ना बाय हार्ट ये फील कर रहे हैं कि अब उन्हें थर्ड पार्टी सिचुएशन, जिसकी वजह से इन्होंने कभी सेपरेशन का डिसीज़न लिया था या फिर आपने ये डिसीज़न लिया था, अब इनको उस सिचुएशन से बाहर निकलकर आपका हाथ को कॉन्फिडेंटली थाम लेना चाहिए। बॉटम में है द एम्परर की energies. ऐसा लग रहा है कि आप में आप में से बहुत सारे लोगों के पर्सन ने ना फैमिली में अपने फादर से डरकर आप लोगों से रिश्ता तोड़ दिया होगा, वैसी वाइब्रेशंस आ रही हैं। लेकिन अब आपके पर्सन को लगता है कि वो इस अथॉरिटी में हैं, इस पावर में हैं, जब इस कनेक्शन के लिए स्ट्रॉन्ग डिसीजन ले सकते हैं एंड आपका हाथ कॉन्फिडेंटली पूरी दुनिया के सामने थाम सकते हैं। आप में से कई लोगों के पर्सन की ऐसी भी energies हैं कि वो हमेशा आपके कॉल, मैसेज या किसी तरह के कोई जेस्चर का वेट करते रहते हैं। ऐसा लग रहा है कि खुद एक्शन लेने में अभी भी वो पर्सन हेजिटेट हो रहे हैं एंड उनका मन होता है कि काश आप ही कॉल कर दो, आप ही मैसेज कर दो, वैसी वाइब्रेशंस भी हैं। और ऐसा भी हो सकता है जब आप उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो ये पर्सन बहुत ही रूड और रफ वे में बात करते हैं, जैसा इनका आप में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। लेकिन रियलिटी ये नहीं है, इनका मन आपके लिए बेचैन रहता है, लेकिन बस ये एक्सप्रेस नहीं करते हैं क्योंकि इन्हें लगता है कि अभी राइट टाइम नहीं है एक्सप्रेस करने का, या फिर ये अपनी लाइक रिस्पॉन्सिबिलिटीज से भाग रहे हैं, वैसी वाइब्रेशंस भी आ रही हैं।
आपके पर्सन को आप लोग किसी भी you know connection में हो, किसी भी सिनारियो में हो, बाय हार्ट ये लगने लगा है कि आपको किसी किस्म की क्लैरिटी दे देनी चाहिए जो आप डिज़र्व करते हो। क्लियर कट कम्युनिकेशन होना चाहिए। एक बार उनको अपनी बात, अपने मन की बात, इस कनेक्शन से जुड़ी हुई हर एक बात आपको बहुत ही साफ-साफ शब्दों में कह देनी चाहिए, ताकि किसी तरह की कन्फ्यूज़न, मिसअंडरस्टैंडिंग ना रहे। बॉटम में है three of cups. Three of cups से शुरुआत हुई, थ्री ऑफ कप्स से हो रही है एंडिंग। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन ना, अब आप में से बहुत सारे लोगों के पर्सन इस वाइब्रेशन में भी हैं जब वो थर्ड पार्टी सिचुएशन, जो कि उनका फैमिली मेम्बर हो सकता है, उसके साथ आपकी कंपैटिबिलिटी बनाकर इस कनेक्शन को आगे बढ़ाने के बारे में भी सोच रहे हैं। अब आपको डेट करना चाहते हैं, आपके साथ हैप्पी मोमेंट्स स्पेंड करना चाहते हैं, आपके साथ क्लब डिस्क में जाना चाहते हैं, बाहर डिनर करना चाहते हैं, हैंग आउट करना चाहते हैं, वैसी वाइब्रेशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर friends nine eighteen twenty seven, one nineteen twenty eight ten, two eleven twenty nine twenty, ये नंबर्स आपके लिए या आप दोनों के कनेक्शन के लिए या फिर आपके पर्सन के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। आप में से कई लोगों को triple two, triple two, double two, double two angel numbers दिख रहे होंगे, उसकी पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं। एंड वहीं कुछ लोगों को triple seven, triple seven, sixteen, sixty one, twenty one, twelve, three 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 ये एंजल नंबर्स भी दिखते होंगे। If yes तो प्लीज़ मेंशन कीजिए कमेंट बॉक्स में। अब हम चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स कि आपके पर्सन का नेक्स्ट मूव क्या होगा, कब तक होगा। अगर आपको लगता है कि आपको, अ, इस कनेक्शन के रिगार्डिंग ज़्यादा क्लैरिटी चाहिए तो आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हो, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है एंड वो पेड होती हैं। आप व्हाट्सएप करके इजीली अपनी रीडिंग को बुक करा सकते हो। अब हम चेक कर रहे हैं उनका नेक्स्ट मूव क्या होगा, कब तक होगा एंड मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। तो उनका नेक्स्ट मूव होगा द स्टार. आप में से बहुत सारे व्यूअर्स के लिए ये मैसेज आया है कि जो भी आप इस रिश्ते से मांग रहे हो डिवाइन से, अगर आप इस रिश्ते को लेकर डिवाइन से मांग रहे हो कि प्लीज़ भगवान एक बार ना क्लैरिटी मिल जाए तो मैं हल्के मन से मूव ऑन कर पाऊँगा या कर पाऊँगी, तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी, बहुत जल्दी मिल जाएगी। एंड अगर आप लोगों की चाह है कि इस पर्सन के साथ रीयूनियन हो जाए तो रीयूनियन, रीयूनियन की energies बहुत स्ट्रांग है।
अगर आपकी चाह है कि एक बार रिकन्सिलेशन हो जाए, जो बहुत ही अच्छे मोमेंट्स आपने बिताए थे इनके साथ, बस एक बार आप इन्हें दोबारा जी लो, तो उसकी चांसेस भी काफ़ी स्ट्रांग हैं। तो डिपेंड करता है अलग अलग लोगों के लिए। यहाँ पे मैनिफेस्टेशन का कार्ड आ रहा है, प्रेयर्स का कार्ड आ रहा है। तो इस कनेक्शन को लेके जिस भी तरह की आप प्रेयर्स कर रहे हो, मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो, वो ब्यूटीफुल से चेंजेस जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो with in next few weeks, अगले कुछ हफ्तों में आने शुरू हो जाएंगे। मैं फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत स्ट्रांगली फील कर रही हूँ, आप में से कुछ लोग ना अपने पर्सन को हैप्पी देखकर चिढ़ भी रहे हो एंड ये सोच रहे हो कि भगवान ये पर्सन मेरी लाइफ में कभी ना आए, मुझे ये चाहिए ही नहीं। तो ये चीज़ें भी मैनिफेस्ट होती हुई दिखाई देती हैं। ठीक है, इस कनेक्शन का नेक्स्ट मूव टोटली आपके हाथों में है। आप अभी तक क्या चाह रहे हो, क्या मांग रहे हो, उन चीज़ों पर काफ़ी डिपेंड कर रही हैं चीज़ें। अब हम चेक करेंगे आप लोगों के लिए मीनवाइल क्या गाइडेंस है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए मीनवाइल क्या गाइडेंस है। फ्रेंड्स रीडिंग में थैंक यू यूनिवर्स लिखना बिल्कुल ना भूलें। यूनिवर्स ने बहुत ही प्यारी सी रीडिंग आपको भेजी है। आपके लिए गाइडेंस है, आपको अपने करियर पर फोकस करना है, आपको अपने आप को इंडिपेंडेंट बनाने में काफ़ी एफर्ट्स लगाने हैं एंड इन डिसीजन की energies हैं। अगर आप में से बहुत सारे लोग आज भी कंफ्यूज्ड हैं क्या करें और क्या ना करें, तो कहीं ना कहीं आपको ठंडे दिमाग से सोचने की ज़रूरत है, मेडिटेशन करके अपने विज़न को क्लियर करने की ज़रूरत है, सो that आप अपनी लाइफ से रिगार्डिंग बेस्ट डिसीज़न ले पाएँ। बॉटम में है एंग्जाइटी। अगर आप में से बहुत सारे लोग एंग्जाइटी से डील कर रहे हैं कि पता नहीं फ्यूचर में क्या होगा, कुछ हो भी पाएगा या नहीं, या फिर सारी उम्र ऐसी ही निकल जाएगी, तो फ्यूचर फ्यूचर में ही होगा फ्रेंड्स, उसके बारे में प्रेजेंट में छोड़ना बंद करें। एंग्जाइटी से निकलने की एक सुपर टेक्निक मैं आपको बताती हूँ कि जब भी आपको लगे कि आप बहुत ही एंग्शियस हो रहे हैं, आप उस एनर्जी को कन्वर्ट कर लें। या तो आप उस चीज़ में इस एनर्जी को स्पेंड कर लें जो आपको बहुत ही पसंद है, जैसे कि म्यूज़िक हो गया, कोई मूवी हो गई, कोई मोटिवेशनल स्पीच हो गई, जहाँ पे जिसको सुन के या जिसको देख कर ना आपका ध्यान तुरंत डाइवर्ट हो जाता है। कुछ लोगों के लिए गॉसिप्स हो सकती हैं, फ्रेंड्स का कॉल हो सकता है, पेट्स के साथ टाइम स्पेंड करना हो सकता है। एंड सेकंड टेक्निक यहाँ पर ये मैं बताऊंगी कि अपने आसपास अपने आसपास आपको फाइव थिंग्स देखनी है। कोई वॉल देखनी है, कोई मूर्ति देखनी है, कोई घड़ी देखनी है, आ, कोई ड्रेस देखनी है। अपने आसपास रूम में नज़र घुमाइए और कम से कम पांच चीज़ों को देखिए, ठीक है। पांच चीज़ों पर जिन पर आपकी नज़र रुक रही है उन चीज़ों के बारे में पांच पांच बातें जो कि प्रेजेंट में आपको दिख रही हैं वो सोचिए, ठीक है। तो आप इस एनर्जी को बहुत जल्दी रिमूव कर पाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे कि मेरे सामने एक you know एक बेडशीट है, ठीक है, एक बेडशीट है, तो वो बेडशीट कॉटन की है, सिल्क की है, इसका कलर बहुत ब्यूटीफुल है, रेड कलर बहुत अच्छा लग रहा है, पिंक बहुत अच्छा लग रहा है, येलो कलर भी काफ़ी डिसेंट लग रहा है, ब्लैक भी काफ़ी अच्छा है, इस बेडशीट का प्रिंट काफ़ी अच्छा है, कितनी ब्यूटीफुल सी है ये। इस तरीके से आपको अपनी energies को शिफ्ट करने के लिए खुद की हेल्प खुद करनी पड़ेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी आपकी ओवरऑल रीडिंग एंड आप में से कुछ लोगों के लिए गाइडेंस है कि अपने हाथ से थोड़ी सी चैरिटी ज़रूर करा करें अपनी योग्यता के अनुसार। Thank you so much for watching friends, may God bless you, take care.